C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है कक्षा चार की ध्वनि पुस्तक गणित का जादू। नौवां पाठ, आधा और चौथाई। पृष्ठ चौरानवे। मिंटू बिल्ली और मोटू बिल्ली दोस्त थे। एक दिन उन्होंने मालिनी की रसोई से चपाती चुराई। इसे मैं लूँगा। नहीं, इसे मैं लूँगी, मोटू ने कहा। जब वो दोनों लड़ रहे थे तभी वहाँ टीटू बंदर आया। अरे लड़ क्यों रहे हो, क्या समस्या है? उसने पूछा। बिल्लियों ने कहा, हम समझ नहीं पा रहे हैं कि इस चपाती को हम दोनों कैसे बांटें। तब टीटू ने कहा, अच्छा चिंता मत करो, मैं इस चपाती को तुम दोनों में बांट दूँगा। चालाक टीटू ने चपाती को कुछ इस तरह बांटा। है, ये बराबर नहीं है, बायां भाग Zyada बड़ा है, मिंटू और मोटू ने कहा। ओह कोई बात नहीं, मैं इसे बराबर कर दूँगा, कहकर टीटू ने बायां हिस्सा तोड़ा और एक टुकड़ा खा गया। टीटू बोला, अब देखो ये बराबर है। अरे अब दायां भाग Zyada बड़ा है, बिल्लियों ने चिल्लाकर कहा। मुझे माफ करना। ऐसा कहकर टीटू ने दायां हिस्सा तोड़ा और खा लिया। जब उसके पास एक छोटा टुकड़ा बचा तो उसने कहा, ये मेरे काम का मेहनताना है। टीटू ने जल्दी जल्दी बचा हुआ टुकड़ा भी खाया और पेड़ पर चढ़ गया। इस पृष्ठ पर दो चित्र दिखाए गए हैं। पहले चित्र में टीटू को रोटी के दो छोटे और बड़े हिस्सों के साथ दिखाया गया है और उसके साथ दो बिल्लियाँ खड़ी हैं। और दूसरे चित्र में टीटू को रोटी के छोटे और बड़े टुकड़ों के साथ दिखाया गया है और साथ ही दो बिल्लियाँ खड़ी हुई हैं। पृष्ठ पचानवे, आधा आधा। अगर बिल्लियाँ तुमसे कहें कि चपाती को दो बराबर हिस्सों में बांट दो तो तुम उसे कैसे बांटोगे? यहां पर चपाती का एक चित्र दिखाया गया है। अगर तुम टीटू की तरह चालाकी ना करो तो बिल्लियों को कुछ इस तरह हिस्सा मिलेगा। यहां पर एक चित्र में दो बिल्लियों को रोटी के दो बराबर हिस्सों के साथ दिखाया गया है। आधे का आधा। अगर दो बिल्लियाँ और आ जाएँ और खाना मांगें तो तुम एक चपाती को चारों में बराबर कैसे बांटोगे? यहां पर एक चित्र में चार बिल्लियों के साथ एक लड़की का चित्र है। दो बिल्लियों के मुंह में रोटी के दो चौथाई भाग हैं और दो चौथाई भाग लड़के के हाथ में दिखाए गए हैं। एक बिल्ली ने कहा, म्याऊं म्याऊं। हाँ, हम में से हर एक को चपाती का चौथाई भाग मिल गया। तुम सही बंटवारा करती हो। कई टुकड़ों के आधे। रानी को एक चॉकलेट मिली। उसने उसको बराबर बांटा और आधी अपनी दोस्त रीना को दे दी। यहां पर चॉकलेट का एक चित्र है जिसके छह बराबर हिस्से दिखाए गए हैं। उस हिस्से पर घेरा लगाओ जो रीना को मिला। पृष्ठ छियानवे। चॉकलेट के कितने टुकड़े हैं? रानी के पास कितने टुकड़े बचे हैं? रिक्त स्थान। यहां पर रानी के चेहरे का चित्र है। रानी कहती है, हाँ, आधी चॉकलेट भी उतनी ही स्वादिष्ट है जितने की पूरी चॉकलेट। आधे पन्ने की बहुत सारी आकृतियां। एक पन्ना लो, उसे दो बराबर तिकोनों में काटो ताकि हर एक तिकोन आधे पन्ने के बराबर हो। दोनों तिकोनों को अलग-अलग रंगों से भर दो। अब इन तिकोनों से अलग-अलग आकृतियां बनाओ। यहां एक ऐसी आकृति दिखाई गई है। यहां पर दो तिकोनों की आकृतियों के चित्र हैं। अब तुम यहां पर अपनी आकृतियां बनाओ। आधा करने के बहुत से तरीके। यहां पर एक आयत को जिगजैग तरीके से दो भागों में बराबर बांटकर दिखाया गया है। साथ ही एक बच्चे के चेहरे का चित्र है। बच्चा कहता है, मैंने एक आयत बनाई और उसे दो बराबर भागों में इस तरह बांटा। हर भाग आधा है। हम इसे इस तरह लिखते हैं, एक बटा दो। इसका मतलब होता है दो में से एक भाग। तुम जांच सकते हो कि भाग बराबर हैं या नहीं। एक को दूसरे के ऊपर रखकर देखो। पृष्ठ सत्तानवे। तुम कितने अलग-अलग तरीकों से आयत के आधे भाग कर सकते हो? पांच अलग-अलग तरीके से यहां बनाकर दिखाओ। यहां पर पांच आयत हैं। इन पांचों को तुम अलग-अलग तरह से बराबर-बराबर भागों में बांटकर दिखाओ। क्या तुम जांच सकते हो कि ये बराबर हैं या नहीं? चौथाई करने के कई तरीके। यहां पर एक आयत का चित्र है जिसे बराबर-बराबर चार त्रिभुजों में बांटा गया है। बच्चा कहता है, मैं चार हिस्से ऐसे बनाता हूं। हर एक हिस्सा चौथाई है और मैं इसे लिख सकता हूं एक बटा चार। इसका मतलब चार में से एक भाग। एक आयत को तुम कितने अलग-अलग तरीकों से चार बराबर भागों में बांट सकते हो? पांच अलग-अलग तरीके यहां बनाकर दिखाओ। यहां पर पांच आयतों के चित्र बने हैं।
इन पाँचों आयतों को तुम बराबर बराबर चार भागों में बांटकर दिखाओ। क्या तुम जांच सकते हो कि ये बराबर हैं? पृष्ठ अट्ठानवे। केक को काटो। रजनी के पिताजी एक केक लाए। रजनी ने केक को चार बराबर हिस्सों में बांट दिया। अपने लिए, अपने भाई राजू के लिए, अपनी माँ और पिताजी के लिए। यहाँ पर एक चित्र बना है, जिसमें रजनी को केक काटते हुए दिखाया गया है और रजनी के सामने उसके मम्मी पापा और भाई खड़े हैं। हर हिस्से में अलग अलग रंग भरो। हर एक को कितना मिला? रिक्त स्थान। पिताजी ने अपना हिस्सा रजनी को दे दिया। अब उस कुल भाग में रंग भरो जो रजनी को मिलेगा। चार भागों में से रजनी को रिक्त स्थान भाग मिलेंगे, जो कि केक का आधा हिस्सा होगा। इसलिए वो इसको लिखेगी रिक्त स्थान बटा चार या एक बटा दो। पिताजी के हिस्से का केक मिलने से पहले रजनी के पास आधे केक का एक बटा दो भाग था। यह हिस्सा पूरे केक का एक बटा चार भाग था। राजू के हिस्से में रंग भरो। रजनी और राजू को कुल मिलाकर कितना केक मिला? उनके हिस्से में रंग भरो। कुल मिलाकर उन्हें चार में से तीन भाग मिले, इसलिए हम इसे लिख सकते हैं तीन बटा चार। इस पृष्ठ पर दाहिनी तरफ़ चार गोले बने हैं। प्रत्येक गोलों को चार बराबर भागों में बांटा हुआ दिखाया गया है। पृष्ठ निन्यानवे। लालची कुंदू। कुंदू एक लालची आदमी है। वो जब भी बाज़ार जाता है, वो चीज़ें तो Zyada से Zyada लेना चाहता है, पर Zyada खर्चा करना नहीं चाहता। एक दिन उसकी इच्छा कद्दू का हलवा खाने की हुई। उसने केवल दस रुपए में एक बड़ा कद्दू खरीदने की कोशिश की। वो बाज़ार गया और पहली कद्दू बेचने वाली दुकानदार से बड़े कद्दू का भाव पूछा। कद्दू बेचने वाली बोली, इस कद्दू के एक बटा चार की कीमत दस रुपए है। पूरे कद्दू की कीमत होगी रिक्त स्थान रुपए। कुंदू ने कहा, अरे, दस रुपए में तो आधा कद्दू मिलना चाहिए। कद्दू बेचने वाली बोली, फिर आप अगले दुकानदार के पास चले जाएँ, वो आपको एक बटा दो कद्दू दस रुपए में दे सकता है। मैं तो सिर्फ़ अच्छे किस्म के कद्दू रखती हूँ। यहाँ पर एक कद्दू बेचने वाली का चित्र है और उसके साथ कुंदू का चित्र भी बना है।
कद्दू बेचने वाली के पास कुछ कद्दू रखे हैं। कुंदू दूसरे बेचने वाले के पास गया और उसी आकार का कद्दू देखा। कुंदू ने कहा, इस कद्दू का कितना हिस्सा तुम मुझे दस रुपए में दोगे? दूसरा कद्दू बेचने वाला बोला, आधा। पूरे कद्दू की कीमत होगी रिक्त स्थान रुपए। पृष्ठ सौ। कुंदू। कुंदू बोला, भैया, इसी कीमत में तीन बटा चार कद्दू मिलेगा। दूसरा कद्दू बेचने वाला बोला, भागो यहाँ से, जाओ, दूसरी दुकान पर जाओ, वो खराब सब्ज़ियाँ बेचता है, वो तुम्हें इस आकार का पूरा कद्दू दस रुपए में दे देगा। लालची कुंदू अगले कद्दू बेचने वाले के पास चला गया। उसने उसी आकार का कद्दू देखा और उससे पूछा, क्या तुम मुझे ये पूरा कद्दू दस रुपए में दोगे? तीसरा कद्दू बेचने वाला बोला, तुम क्यों नहीं सामने वाली छत पर चढ़ जाते? वहाँ से जितने चाहो कद्दू तोड़ लाओ, मुफ़्त में। कुंदू बहुत खुश हुआ। वो उस घर की छत पर चढ़ गया और फिर यहाँ पर एक चित्र बना है, जिसमें कुंदू को छत से गिरते हुए दिखाया गया है और साथ ही कद्दू भी दिखाया गया है। यहाँ पर एक भाव सूची का चित्र है, जिसके दो भाग हैं। पहले भाग में सबसे ऊपर लिखा है वस्तु और दूसरे भाग में लिखा है भाव रुपए में प्रति Kilo. आइए अब हम सूची को पढ़ते हैं। टमाटर आठ रुपए प्रति Kilo, आलू बारह रुपए प्रति Kilo, प्याज दस रुपए प्रति Kilo, गाजर सोलह रुपए प्रति Kilo और कद्दू चार रुपए प्रति Kilo. अब इन प्रश्नों के उत्तर दो। भाव सूची का उपयोग। क, एक बटा दो Kilo टमाटर की कीमत कितनी होगी? रिक्त स्थान। ख, किसकी कीमत Zyada होगी? एक बटा दो Kilo प्याज की या एक बटा चार Kilo गाजर की? रिक्त स्थान। ग, तीन बटा चार Kilo आलू की कीमत क्या होगी? रिक्त स्थान। घ, कीर्ति बाज़ार में खरीदारी के लिए जा रही है, उसके पास केवल बीस रुपए हैं। क्या वो सूची में लिखी सभी चीज़ें खरीद सकती है? ड़, इस भाव सूची को देखकर तुम खुद दो प्रश्न और बनाओ। प्रश्न एक, रिक्त स्थान, और प्रश्न दो, रिक्त स्थान। यहाँ पर कीर्ति का चित्र है, जिसके हाथों में भाव सूची और नोटों को दिखाया गया है।
पृष्ठ 101 अभ्यास का समय। क, पूरे का कितना भाग रंगा हुआ है? हर एक आकृति के नीचे लिखो। यहाँ पर दो आकृतियाँ बनी हैं। पहली आकृति के दो भाग हैं। इसके एक भाग को रंगा हुआ दिखाया गया है और दूसरी आकृति के चार भाग हैं। इन चारों में से दो भागों को रंगा हुआ दिखाया गया है। अब तुम इन्हें देखकर अपने उत्तर लिखो। पहली आकृति, रिक्त स्थान। दूसरी आकृति, रिक्त स्थान। ख, हर आकृति के उतने भाग में रंग भरो जितना उसके नीचे लिखा है। यहाँ पर छह आकृतियों के चित्र हैं। पहली आकृति अष्टभुज, जिसके चार बराबर भाग हैं और नीचे लिखा है एक बटा दो। दूसरी आकृति गोले की है, जिसके चौथाई भाग को दिखाया गया है और उसके नीचे लिखा है तीन बटा चार। तीसरी आकृति छह भुजाओं वाली है, जिसे चार बराबर भागों में बांटा गया है और उसके नीचे लिखा है तीन बटा चार। चौथी आकृति एक आयत की है, जिसे चार बराबर त्रिभुजों में बटा दिखाया गया है और नीचे लिखा है एक बटा चार। पांचवी आकृति एक और आयत की है, जिसके छह बराबर भाग हैं और उसके नीचे लिखा है एक बटा दो। और आखिरी और छठी आकृति भी एक आयत की है, जो खाली है और उसके नीचे लिखा है तीन बटा चार। अब आपको इन छहों आकृतियों को देखकर उतने भाग को भरना है जितना कि उसके नीचे लिखा है। ग, आधा काटें। एक रेखा खींचकर यहाँ दी हुई आकृतियों को आधा करो। यहाँ पर तीन चित्र बने हैं। पहले चित्र में एक पक्षी का चित्र है, दूसरे चित्र में एक सितारा बना है और तीसरे में कद्दू है। अब तुम इन तीनों आकृतियों को एक रेखा के माध्यम से दो भागों में बांटो। पृष्ठ 102। घ, आधी आकृतियों में रंग भरो, जैसा कि यहाँ दिखाया गया है। यहाँ पर तीन चित्र हैं। पहले चित्र में आठ आयत दिखाए गए हैं। इनमें से चार आयतों को रंगा गया है। दूसरा चित्र गोलों का है। यहाँ पर 18 गोले दिखाए गए हैं। और तीसरा चित्र फूलों का है। इसमें 10 फूल दिखाए गए हैं। ड़, दी हुई आकृतियों में एक बटा चार भाग रंगिए। यहाँ पर तीन आकृतियाँ दी गई हैं। पहले चित्र में चार जिगजैग आकृतियाँ बनी हैं।
दूसरा चित्र बूंदों का है। यहाँ पर आठ बूंदें दिखाई गई हैं। और तीसरा चित्र घन का है। यहाँ पर चार घन दिखाए गए हैं। च, रंगे हुए भाग का मिलान करो, जैसा कि दिखाया गया है। यहाँ पर एक तालिका के तीन भाग हैं। पहले भाग में चार अष्टभुज दिखाए गए हैं। प्रत्येक अष्टभुज को चार बराबर भागों में बांटा गया है। पहले अष्टभुज के दो भाग रंगे हुए दिखाए गए हैं। दूसरे अष्टभुज का एक भाग, तीसरे अष्टभुज के चारों भाग और चौथे अष्टभुज के तीन भाग रंगे हुए दिखाए गए हैं। तालिका के दूसरे हिस्से में सबसे ऊपर चौथाई लिखा है, उसके नीचे आधा, उसके नीचे तीन चौथाई और सबसे आखिर में पूरा लिखा है। तालिका के अंतिम भाग में सबसे ऊपर तीन बटा चार अंकित है, उसके नीचे चार बटा चार, उसके बाद एक बटा दो और सबसे नीचे एक बटा चार लिखा हुआ है। इसमें से एक को करके दिखाया गया है, जैसे दाईं तरफ की सबसे ऊपर वाली आकृति जिसके चार भागों में से दो भाग रंगे हुए हैं, उसे हमने एक रेखा द्वारा आधे से मिलाया और फिर हमने एक रेखा द्वारा एक बटा दो से मिलाया। अब बाकी तीन चित्रों को ऐसे ही मिलाओ। पृष्ठ 103 छह दूसरे आधे हिस्से को बनाएं। यहां एक बटा दो चित्र दिया गया है। क्या तुम बचे हुए आधे हिस्से को बनाकर चित्र को पूरा कर सकते हो? यहां पर तीन चित्र हैं। पहला चित्र आधे फूल का है, दूसरा चित्र आधी तितली का है और तीसरा चित्र आधी मकड़ी का है जिसकी चार टांगें दिखाई दे रही हैं। ज, ये चित्र का चौथाई भाग है। क्या तुम इसे पूरा कर सकते हो? इसको पूरा करने के लिए तुम्हें कितने चौथाइयों की जरूरत पड़ेगी? रिक्त स्थान। यहां पर एक चित्र में सूरज के एक चौथाई भाग को दिखाया गया है। एक Meter का आधा और चौथाई। अपने Meter स्केल के सहारे एक Meter लंबी रस्सी काटो। इस पर एक बटा दो Meter, एक बटा चार Meter और तीन बटा चार Meter पर निशान लगाओ। अपनी रस्सी की सहायता से जमीन पर एक बटा दो Meter लंबी रेखा खींचो। यह रेखा कितनी Centimeter लंबी है? रिक्त स्थान। याद रखो, एक Meter बराबर सौ Centimeter या सीएम। यहां पर एक लड़की को रस्सी की मदद से Meter स्केल को नापते हुए दिखाया गया है।
पृष्ठ 104। अब बताओ, अब तुम इन प्रश्नों के उत्तर दो। एक बटा दो Meter बराबर रिक्त स्थान Centimeter यानी सीएम। एक बटा चार Meter बराबर रिक्त स्थान Centimeter यानी सीएम और तीन बटा चार Meter बराबर रिक्त स्थान Centimeter यानी सीएम। तुम देख सकते हो कि जब हम एक बटा दो और एक बटा चार जोड़ते हैं तो हमें तीन बटा चार मिलता है। दूध को बांटो। ये बोतल एक लीटर दूध से भरी है। ये दूध बाकी चार बोतलों में इस तरह भरा गया है कि हर बोतल में एक बटा चार लीटर दूध है। हर बोतल में रंग भरकर दूध का स्तर दिखाओ। यहां पर पांच बोतलों का चित्र है। याद रखो, एक लीटर बराबर एक हजार मिलीलीटर। हर बोतल में कितना मिलीलीटर दूध है? रिक्त स्थान। शान ने एक लीटर दूध दो बोतलों में इस तरह डाला कि पहली बोतल में तीन बटा चार लीटर दूध आया और दूसरी बोतल में एक बटा चार दूध आया। यहां पर दो बोतलों का चित्र बना है। इनमें तुम एक को तीन बटा चार लीटर दूध से और दूसरी बोतल को एक बटा चार लीटर दूध से भरो। दोनों बोतलों में जहां तक दूध आया उतने हिस्से में रंग भरो। हर बोतल में कितना मिलीलीटर दूध है? पृष्ठ 105। बराबर भाग। यहां पर 10 बांटों का चित्र है जिन पर लिखा है एक Kilo, 500 Gram, 50 Gram, 250 Gram, 200 Gram, 200 Gram, 500 Gram, 250 Gram, 250 Gram और 100 Gram. खाली पलड़े में सही वजन लिखकर दोनों पलड़ों को बराबर करो। कितने तरीकों से तुम इसे बराबर कर सकते हो? क, खाली पलड़े बट्टे बनाओ और बराबर करो। याद रखो, एक Kilo बराबर एक हजार Gram. यहां पर एक तराजू का चित्र है जिसके दो पलड़े हैं। एक पलड़े पर दो Kilo का बाट रखा है। ख, कितने अलग-अलग तरीकों से तुम तीन बटा चार Kilo Bhar की बराबरी कर सकते हो?
यहां पर एक तराजू का चित्र है जिसके दो पलड़े हैं, जिसके एक पलड़े में तीन बटा चार Kilo बाट रखा है। अब तुम इन खाली स्थानों को भरो। एक रिक्त स्थान, दो रिक्त स्थान और तीन रिक्त स्थान। पृष्ठ एक सौ छह। ये गलत क्यों है? कर्णन ने कुछ भागों में रंग भर दिया, लेकिन उसकी दोस्त मिनी कहती है कि ये गलत है। क्या तुम बता सकते हो कि ये गलत क्यों है? यहां पर दो चित्र दिए गए हैं। एक चित्र आयत का है जिसके तीन भाग बराबर हैं और चौथा भाग कुछ बड़ा है और ये रंगा हुआ है। त्रिभुज का एक छोटा हिस्सा रंगा हुआ दिखाया गया है। आयत के नीचे बॉक्स में गलत का निशान है और त्रिभुज के नीचे बॉक्स में एक बटा दो लिखकर उसे काटा गया है। अभ्यास का समय। अब तुम इन प्रश्नों के उत्तर दो। यहां साठ आम हैं, एक बटा दो पके हुए हैं। कितने आम पके हुए हैं? यहां बत्तीस बच्चे हैं, एक बटा दो लड़कियां हैं। लड़के कितने हैं? बीस तारे हैं, उनमें से एक चौथाई लाल हैं। कितने तारे लाल हैं? कितने तारे लाल नहीं हैं? रवि को एक पेंसिल खरीदनी है, इसकी कीमत दो रुपए है। उसने एक रुपए का सिक्का दिया, एक आधे रुपए का सिक्का दिया और एक चौथाई रुपए का सिक्का दिया। क्या यह काफी था? इस पृष्ठ पर सबसे नीचे एक बच्चे को पेंसिल से कॉपी पर कुछ लिखते हुए दिखाया गया है और यहां पर एक दूसरे चित्र में कुछ सिक्के दिखाए गए हैं जिनमें 25 पैसे के चार सिक्के, 50 पैसे के तीन सिक्के, एक रुपए के तीन सिक्के और दो रुपए के तीन सिक्के दिखाए गए हैं। इसी के साथ नौवां पाठ आधा और चौथाई यहीं समाप्त होता है। स्वर प्रवीण शर्मा, तकनीकी समन्वयक बटिलेंग लिंगदोह, ध्वनियांकन विकास सांगवान, निर्माण सहयोग रुचि शर्मा, निर्देशन और निर्माण विमलेश चौधरी तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.